Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने चैनल Hindi gk tricks पर। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे बाॅयल और चार्ल्स के नियम को, साथ ही साथ आवोगाद्रो नियम को भी हम जानेंगे, यानी जितने भी ये गैसीय नियम है सबको जानेंगे और इनके साथ साथ ये भी जानेंगे कि इनसे जुड़े जो भी न्यूमेरिकल्स एनसीईआरटी के हैं या एग्जाम्स में आ सकते हैं उनको भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो के साथ बने रहिए, बहुत ही आसान भाषा में मैं आपको बताने वाला हूँ। इस वीडियो को देखने के बाद बाॅयल या चार्ल्स के नियम में आपको कोई भी डाउट नहीं रहने वाला। तो चलिए करते हैं शुरू। सबसे पहले जान लेते हैं बाॅयल का नियम होता क्या है। स्थिर ताप पर किसी गैस की निश्चित मात्रा का आयतन उसके दाब के व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है, क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा जाता है बाॅयल के नियम में क्या कांस्टेंट यानी स्थिर रखा जाता है। तो इसमें क्या स्थिर रखा जाता है? ताप। ताप को यहाँ पर स्थिर रखा जाता है। अब आप, मैं आपको बता दूं ट्रिक से, कभी जिंदगी भर नहीं भूलने वाले कि इसमें ताप, क्योंकि चार्ल्स और बाॅयल में ताप और दाब में बच्चे काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज होता, हो जाते हैं। तो बाॅयल के नियम में जो पहला वर्ड आ रहा है वो आ रहा है बॉय। बॉय का मतलब होता है लड़का। और देखिए आजकल क्या होता है, लड़कों को यानी जो मान लीजिए पंद्रह से अट्ठारह या लड़के जो होते हैं, लड़कों को थोड़ा थोड़ा सा अगर कुछ कह देते तो क्या होता है, बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता है, मतलब उनका टेम्परेचर यूँ कह सकते हैं कि हाई रहता है। तो लड़के जो होते हैं उनका टेम्परेचर हाई रहता है, तो उन्हें ज़रूरत होती है अपने ताप को स्थिर रखने की। लड़कों को ज़रूरत होती है अपना ताप स्थिर रखने की। तो बॉय यानी बॉय में क्या रहता है, हमारा ताप स्थिर रखना चाहिए। तो बस आपको इसमें आप कभी कंफ्यूजन नहीं होने वाला कि बाॅयल के नियम में स्थिर ताप रहता है। पहला क्वेश्चन यहीं से बनता है। तो बाॅयल का नियम क्या होता है, स्थिर ताप पर किसी गैस की निश्चित मात्रा का आयतन उसके दाब के व्युत्क्रमानुपाती होता है। यानी देखिए अगर आयतन हम मान लेते हैं बी और दाब मान लेते हैं पी, तो ये क्या होता है, B proportional to one upon P, यानी वी व्युत्क्रमानुपाती होता है वन अपॉन पी के। अब देखिए वी बराबर यहाँ पर जो कांस्टेंट होता है वो क्या होता है, के होता है, बी बराबर क्या होता है, के पी, और इनकी क्रॉस मल्टीप्लाई होकर ये हो जाता है बी पी बराबर के, जहां पर के क्या होता है, एक कांस्टेंट होता है। तो देखिए यहां से क्या निकल कर आया कि बी इंटू पी बराबर क्या आया, के, यानी कि कांस्टेंट। तो स्थिर ताप पर गैस का जो दाब बढ़ने के साथ साथ आयतन क्या होता है, घटता है, और आयतन घटने के साथ साथ क्या होता है, यानी स्थिर ताप पर गैस का अगर दाब बढ़ेगा तो आयतन घटेगा और अगर दाब घटेगा तो आयतन बढ़ेगा। अब देख लीजिए मैंने यहाँ पर दो चित्र बनाकर आपको दिखा रखे हैं। यहाँ पर दाब P1 है और वॉल्यूम क्या है इसका, V1 है। दूसरे वाले चित्र में आप देखिए यहाँ पर जैसे ताप यानी कि दाब को बढ़ाया गया है, प्रेशर को बढ़ाया गया है, तो ये मैंने आपको यहाँ पर प्रेशर की ये पट्टी एक दिखा रखी है। तो वॉल्यूम क्या हो गया है इसका, वॉल्यूम का एरिया आप देख लीजिए कम हो गया है। पहले दाब कम था, देखिए अगर दाब कम करेंगे तो ये कहाँ जाएगा, ऊपर, और जब ऊपर जाएगा तो वॉल्यूम ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, और दाब ज़्यादा होगा तो वॉल्यूम क्या होगा, कम होगा। तो एक बात ये क्वेश्चन यहीं से भी बनता है, ये जो लाइन लिख रही है मैंने आपको अंडरलाइन भी कर दी है और समझा भी दिया है कि कैसे होता है। तो स्थिर ताप पर गैस का जैसे जैसे दाब बढ़ता है उसका आयतन क्या होता है, कम होता रहता है, और अगर दाब घटता है तो आयतन बढ़ता रहता है। व्युत्क्रमानुपाती में यही होता है। साथ ही साथ आपको ये ध्यान रखना है कि बी इंटू पी बराबर क्या होता है, के, के यहाँ पर क्या है, कांस्टेंट है, स्थिरांक है या नियतांक आप इसको कह सकते हैं। तो बी पी बराबर के, यानी दोनों का जो बाॅयल का नियम है, बाॅयल के नियम के अकॉर्डिंग आयतन और दाब का जो गुणांक होता है, जो गुणनफल होता है वो किसके बराबर होता है, स्थिरांक के बराबर होता है। यहाँ से भी क्वेश्चन बनते हैं कि बाॅयल के नियम के, यानी बाॅयल के नियम के अनुसार आयतन और दाब का जो गुणनफल होता है वो किसके बराबर होता है, स्थिरांक के बराबर होता है। इसमें क्या था, स्थिर रखा जाता है, ताप स्थिर रखा जाता है। इसकी ट्रिक भी मैंने आपको बता दी है। अब देखिए इसमें एक जो क्वेश्चंस के लिए आपके यहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं वो कैसे बनते हैं। अगर मान लीजिए हमने आयतन को we one से क्या कर दिया बी टू, जैसे मैंने कंडीशन में दिखा रखा था कि अगर हमने दाब बढ़ाया, दाब पी टू लगा दिया तो आयतन क्या हो गया था इसका, we to हो गया था, और जो प्रेशर था पी वन से क्या कर दिया पी टू। तो यहाँ पर देखिए नियम के अनुसार बी वन की जगह हो गया बी टू, ये हो गया पी टू बराबर किसके होगा, कांस्टेंट के, क्योंकि मैंने आपको बताया है कि दाब और आयतन का जो गुणनफल है वो किसके बराबर होता है, कांस्टेंट के। तो ये किसके बराबर हो जाएगा, के के। और के की जो वैल्यू थी ऊपर हमने निकाली हुई है कि बी पी बराबर किसके था, के के, यानी पहले वाले जो दाब और आयतन था हमारा वो भी के के बराबर था। तो यहाँ से जो निकल कर आता है बी वन बराबर, यानी B one into P one बराबर होता है B two into P two के बराबर। ये क्वेश्चंस में जब आप न्यूमेरिकल करेंगे तो इस फॉर्मूले का काफ़ी ज़्यादा यूज होने वाला है, इसी से क्वेश्चंस बनते हैं। अब बात कर लेते हैं चार्ल्स के नियम के बारे में, यानी चार्ल्स का नियम क्या है। तो स्थिर दाब पर मैंने आपको बताया बाॅयल के नियम में आपको कंफ्यूजन नहीं होना है, बॉय यानी लड़कों को अपना टेम्परेचर क्या रखना चाहिए, स्थिर रखना चाहिए। तो बाॅयल में हो गया टेम्परेचर, यानी वहां पर क्या होता है, ताप स्थिर रहता है, और चार्ल्स के नियम में दाब स्थिर रहता है। किसी गैस की निश्चित मात्रा का आयतन उसके परम ताप के अनुक्रमानुपाती होता है। ध्यान रखना है आपको, बाॅयल के नियम में व्युत्क्रमानुपाती होता है, यहाँ पर अनुक्रमानुपाती होता है। तो स्थिर दाब पर किसी गैस की निश्चित मात्रा का आयतन हमने मान लिया बी है और जो टेम्परेचर है वो क्या हो गया टी। तो यहाँ पर व्युत्क्रमानुपाती है तो बी प्रोपोर्शनल टू टी हो जाएगा। प्रोपोर्शनल टू का निशान हटाने के लिए यहाँ पर क्या ले लेंगे, के हो जाएगा एक कांस्टेंट। तो क्या हो जाएगा, बी बराबर के टी। यहाँ से क्या हो जाएगा, अगर टी को पक्षांतर करेंगे तो बी अपॉन टी बराबर किसके आ जाएगा, के के, यानी बी अपॉन टी बराबर के। अब देखिए होता क्या है, जैसे जैसे क्या होता है ताप बढ़ता है वैसे वैसे आयतन भी बढ़ता है। मान लीजिए पहले ताप टी वन था और वॉल्यूम क्या था इसका we one, तो जैसे जैसे इसमें हीट दी गई, ऊष्मा दी गई, ताप इसका बढ़ाया गया, तो ये क्या हो गया, आयतन इसका बढ़ गया कब, जब इसका ताप बढ़ा। तो अनु यानी जो व्युत्क्रमानुपाती होते हैं उसमें क्या होता है, अगर एक चीज बढ़ती है तो दूसरी घटती है, दूसरी घटती है तो पहली बढ़ती है। अनुक्रमानुपाती या समानुपाती में क्या होता है, अगर एक बढ़ती है तो दूसरी भी यहाँ पर बढ़ती है। अब यहाँ पर देखिए, अगर ताप को T1 से T2 और आयतन को B1 से B2 कर दिया जाता है तो V2 upon T2 क्या हो जाएगा, K, और K बराबर किसके था, कांस्टेंट था, बी अप यानी B1 upon T1 के, और यहाँ पर V B one B two upon T two बराबर किसके है, K के। तो B one upon T one बराबर हो जाएगा B two upon T two के। तो ये फॉर्मूला जिससे क्वेश्चंस बनते हैं सिंपल है, क्योंकि दोनों का जो अनुपात होता है यानी आयतन और तापमान का जो अनुपात होता है वो किसके स्थिरांक के बराबर होता है। तो यहाँ पर अगर आयतन B1 से क्या कर दिया जाता है V2, और टेम्परेचर T2 से यानी T1 से कर दिया जाता है T2, तो V2 upon T two भी किसके बराबर हो जाएगा, कांस्टेंट के, और दोनों बराबर किसके हैं, ये के के, तो दोनों की जो सामने वाली वैल्यू होगी क्या होगी, बराबर होगी। तो ये था चार्ल्स का नियम। अब बात कर लेते हैं आवोगाद्रो के बारे में, यानी जो आवोगाद्रो की परिकल्पना थी। स्थिर ताप पर देखिए एक बात ध्यान रखना है, मैंने आपको बताया चार्ल्स के नियम में क्या हुआ, दाब कांस्टेंट, बाॅयल के नियम में ताप कांस्टेंट, लेकिन आवोगाद्रो में ताप और दाब दोनों ही यहाँ पर कांस्टेंट रखे गए हैं। तो किसी गैस का जो आयतन होता है उसके अणुओं की संख्या यानी मोल के समानुपाती होता है। अणुओं की संख्या को दर्शाते हैं एन से, तो बी प्रोपोर्शनल टू होता है एन। अब बात कर लेते हैं आदर्श गैस समीकरण के बारे में। अब देखिए बाॅयल का नियम मैंने आपको बताया B proportional to one upon P, Charles का नियम बी प्रोपोर्शनल टू टी और Avogadro B proportional to one upon N, sorry B proportional to N होता है। अब अगर हम इन तीनों समीकरणों की तुलना करें तो क्या बन जाता है, B proportional to one upon P into T into N. और ये अनुक्रमानुपाती का निशान हटाने के लिए यहाँ से लगाते हैं आर। आर क्या होता है, एक कांस्टेंट होता है जिसे गैस नियतांक भी बोलते हैं, या सार्वत्रिक नियतांक या यूनिवर्सल कांस्टेंट इसको बोलते हैं। किसको, आर को। तो आर यहाँ पर कांस्टेंट होता है, और अगर पी की यहाँ से गुणा कर देंगे बी के साथ तो क्या हो जाएगा, पी बी बराबर एन आर टी, और यही क्या होता है, आदर्श गैस समीकरण होती है, पी बी बराबर एन आर टी। ये मैंने आपको बताया कैसे आती है आदर्श गैस समीकरण। तीनों बाॅयल, चार्ल्स और आवोगाद्रो नियम से मिलकर ये बनी होती है। आर क्या होता है यहाँ पर, इसे गैस नियतांक या सार्वत्रिक नियतांक भी इसको बोला जाता है। अब बात कर लेते हैं कुछ क्वेश्चंस के बारे में। तो पहला क्वेश्चन है, 740 टोर दाब पर ऑक्सीजन गैस के नमूने का आयतन 880 ml है, यानी 880 ml से 440 ml करने के लिए कितना अतिरिक्त दाब की आवश्यकता होगी। मैंने आपको बताया है कि दाब अतिरिक्त चाहिए यानी ज़्यादा दाब कितना लगना है। बताया था मैंने आपको बाॅयल के नियम में कि दाब बढ़ने से क्या होता है, आयतन कम होता है। तो यहाँ पर हमको दाब क्या है, ज़्यादा डालना पड़ेगा। तो देखिए दाब जो पहला दाब दिया है यानी P1 कितना दिया है, 740 टोर।
जब 740 टोर दाब है तो आयतन कितना सा, यानी we one आठ सौ अस्सी एम एल, we to कितना हो गया है, 440 एम एल हो गया है। पी टू हमको यहाँ से ज्ञात करना है। तो बाॅयल के नियम से अगर हम देखते हैं तो बी वन अप यानी B one into P one बराबर होता है B two into P two. अब यहाँ से हमको निकालना क्या है, पी टू निकालना, तो इस बी टू को हम पक्षांतर करेंगे तो पी टू बराबर हो जाएगा B one into P one, क्या हो जाएगा B one into P one upon B two, क्योंकि यहाँ से पी टू के साथ से ही कहाँ जाएगा, बटे में आ जाएगा। वैल्यू we one की कितनी है, सात सौ चार यानी सॉरी आठ सौ अस्सी, पी वन की कितनी है सात सौ चालीस, दोनों वैल्यू हमने पुट कर दी, और we to की वैल्यू है चार सौ चालीस। इस चार सौ चालीस से आठ सौ अस्सी कितनी बार कटेगा, दो बार, तो हमारे पास बचा सात सौ चालीस इंटू दो कितना हो गया है चौदह सौ अस्सी। तो ध्यान रखना है आपको क्वेश्चन ये इसमें आंसर चौदह सौ अस्सी नहीं होगा, क्योंकि पी टू हमको नहीं चाहिए था बेसिकली। पी टू हमको क्या चाहिए था कि एम एल करने के लिए, यानी आठ सौ अस्सी एम एल से चार सौ चालीस एम एल करने के लिए कितने अतिरिक्त दाब की आवश्यकता होगी, यानी यहाँ पर कितना एक्स्ट्रा दाब लगा है। तो अतिरिक्त दाब हो जाएगा P two minus P one, क्योंकि पहला तो पी वन था, बाद में लगा पी टू, तो चौदह सौ चालीस माइनस सात सौ चालीस तो ऑलरेडी था, कितना बचा यहाँ पर सात सौ चालीस। तो आपको ध्यान रखना है बाॅयल का नियम क्या कहता है कि अगर दाब बढ़ता है तो आयतन घटता है, आयतन बढ़ता है तो दाब घटता है। आपको देखना है कि आठ सौ अस्सी से चार सौ चालीस यानी आधा आयतन हो गया, तो दाब कितना हो गया, डबल। आप देख सकते हैं चौदह सौ चालीस, क्योंकि चौदह सौ अस्सी चार सौ चालीस यहाँ पर एक्स्ट्रा दाब लगा है, एक्स्ट्रा प्रेशर लगा है। एक क्वेश्चन और देख लेते हैं। ये क्वेश्चन है किसी ताप पर किसी गैस का आयतन जीरो डिग्री सेल्सियस आयतन से दो गुना हो जाएगा जब दाब को स्थिर रखा जाएगा। यानी हमको ये बताना है किस ताप पर गैस का जो आयतन है उसके आयतन से दो गुना हो जाएगा, और यहाँ पर दाब क्या है, कांस्टेंट है, तो हमें पता चल गया जब दाब स्थिर है, यहाँ पर दाब को स्थिर रखा गया है तो ये किस नियम से होगा, चार्ल्स के नियम से होगा। तो किस ताप पर गैस का आयतन जीरो डिग्री सेल्सियस आयतन से दो गुना हो जाएगा। तो देखिए पहला जो टेम्परेचर हमारे पास जीरो डिग्री सेल्सियस, हम इसे जीरो से केल्विन में चेंज कर लेंगे, कितना हो जाएगा जीरो प्लस दो सौ तिहत्तर बराबर दो सौ तिहत्तर केल्विन। I hope आपको पता होगा कि केल्विन का सेल्सियस कैसे बदलते हैं। ध्यान रखना आपको, डिग्री सेल्सियस से केल्विन करने के लिए दो सौ तिहत्तर प्लस करते हैं और केल्विन से सेल्सियस करने के लिए दो सौ तिहत्तर के करते हैं माइनस करते हैं। आपको ध्यान रखना है सेल्सियस से केल्विन प्लस और केल्विन से सेल्सियस माइनस करते हैं। और अगर आपको करना है सेल्सियस से फारेनहाइट में तो एक फॉर्मूला होता है एफ बराबर nine C upon five plus बत्तीस, तो इस फॉर्मूले का यूज करते हैं।
तो चलते चलते सवाल की तरफ, तो टेम्परेचर हमारा जो पहला हो गया दो सौ तिहत्तर केल्विन। वी वन जो था, देखिए यहाँ पर क्या है, हमको आयतन दिया नहीं गया था, सिर्फ ये बताया गया है कि आयतन से दो गुना हो जाता है। तो पहला आयतन हमने बी मान लिया और दूसरा आयतन हो गया बी टू। टी टू यहाँ पर हमको टेम्परेचर ज्ञात करना है। तो हमारा नियम क्या होता है, B one upon T one, B two upon T two. अब हमको निकालना है यहाँ से टी टू, तो देखिए टी टू की इसके बी वन के साथ क्रॉस मल्टीप्लाई होगी, तो टी टू क्या आ जाएगा, B two into T T one upon B one. T two बराबर हो जाएगा, वी टू की वैल्यू हमारे पास कितनी है, टू बी, यहाँ पर आ जाएगा। और जो टी वन की वैल्यू है हमारे पास कितनी है, दो सौ तिहत्तर, अपॉन में क्या आ जाएगा, वी वन कितना है, बी, बी से बी यहाँ से कैंसिल आउट हो जाएगा और दो सौ तिहत्तर इंटू दो हो जाएगा कितना, पाँच सौ छियालीस केल्विन। कितना हो जाएगा, पाँच सौ छियालीस केल्विन। तो टेम्परेचर को डबल करने के लिए, यानी आयतन को डबल करने के लिए टेम्परेचर कितना होगा, डबल। और ये बात मैंने आपको बताई थी कि चार्ल्स के नियम में क्या होता है, दोनों समानुपाती होते हैं। समानुपाती आपको नाम में ही है समानुपाती, यानी सम प्लस अनुपाती, यानी बराबर अनुपात। तो एक जितने अनुपात में बढ़ेगा दूसरा भी उतने ही अनुपात में बढ़ेगा। बाॅयल के नियम में क्या होता है, व्युत्क्रमानुपाती यानी उल्टा होता है, एक जिस अनुपात में बढ़ेगा दूसरा उसी अनुपात में घटेगा, या एक जिस अनुपात में घटेगा दूसरा उसी अनुपात में बढ़ेगा। तो I hope friends video पसंद आई हो, लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।